तो देखिए आज से हम स्टार्ट करेंगे NCEIT का इतिहार्स की प्लास 6 की बुक और जिसमें चेप्टर 1 है क्या, कब, कहां और कैसे तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्या, कब, कहां और कैसे तो देखिए रसीदा का सवाल अब ये जो लड़की है, इसका नाम क्या है, रसीदा तो इसके मन में जो है, वो कुछ सवाल उट रहे हैं रसीदा बैठी, अखवार पढ़ रही थी तो अचानक उसकी निगा एक सुर्खी पर पढ़ी तो अखवारों में जो सुर्खियां होती है न्यूज जो होती है, उस पर पढ़ी उसमें क्या लिखाता, सो साल पहली तो वो ये सोचने लगी कि यह कोई कैसे जान सकता है कि इतने वर्सों पहले क्या हुआ था अब हरे एक के मन में कुछ न कुछ सवाल होते ही है और बच्चे उनके मन में तो बहुत सारे सवाल होते हैं जैसे ही कोई चीज वो देख लेते हैं कि यह चीज जो है वो किसने बनाई, कैसे बनी, कहां से आई ठीक है इसी तरीके से रसीदा के मन में भी सवाल उट रहे थे कैसे पता लगाएं यह जानने के लिए कि कल क्या हुआ था तो तुम रेडियो सुन सकते हो, टेली वीजन देख सकते हो या फिर अख़वार पड़ सकते हो साथ ही यह जानने के लिए कि पिछले साल क्या हुआ था तो तब हम क्या करेंगे, तब हम किसी दूसरे विक्ति से बात करेंगे जो कि उस समय उस घटना पर रहा होगा ठीक है, उस चीज की याद रही होगी, जिससे उस समय की इसमर्ती हो लेकिन बहुत पहले क्या हुआ था, यह कैसे जाना जा सकता है तो यह सब को जो है रसीदा भी सोच रही थी, और हम भी ऐसा ही सोचते हैं तो अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं अतीत के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है जैसे लोग उस समय क्या खाते थे कैसे कपड़े वो पहनते रहे होंगे किस तरह के घरों में वो रहते होंगे ठीक है तो हमारे मन में भी ये सवाल उठता है कि क्या जैसे हम इस टाइम जो है वो जिन मकानों में रहते हैं ऐसे ही मकान जो है वो पहले भी रहते थे तो हमने थो कपड़े पैंते हैं, क्या वो भी ऐसे ही कपड़े पैंते थे, क्या वो खाते थे, तो ये जो भी जीज हमारे सामने अभी जो आती है, कपड़े है, खाना है, घर है, ठीक है, कैसे बनी ये, इसका निर्मान जो है, वो कैसे हुआ, बहुत सारे सवाल हमारे भी माइंड बे उठ तो हम सिकारियों, पसुपालकों, करशिकों, साशकों, व्यपारियों, पुरोहितों, शिल्पकारों, कलाकारों, संगीतकारों या फिर विग्यानिकों के जीवन के बारे में जानकारियां हासिल कर सकते हैं, ठीक है, तो किताबों में हम देखते हैं, वहां से हम पता कर सकते हैं ठीक है इसके अलावा जो हैं कोई बहुत सारी जो वस्तुएं होती हैं उनकी आधार पर हम पता लगाया जा सकता है यही नहीं हम यह भी बता कर सकते हैं कि उस समय बच्चे कौन से खेल खेलते थे कौन से कहानिया सुना करते थे, कौन से नाटक देखा करते थे या फिर कौन कौन से गी लखाते थे तो इन सब का पता हम लगा सकते हैं इतिहास से, ठीक है इतिहास जानने की ही चीज है यहां इतिहास याने की प्राचीन समय में क्या हुआ हम जो आज जीवन जी रहे हैं उससे पहले क्या घटित हुआ तो यह सब कुछ हमें इतिहास में पढ़ने को मिलता है लोग कहां रहते थे तो देखें मानचित्र एक प्रस्ट दो इसमें नर्मदा नदी का पता लगाओ कई लाख वर्स पहले से लोग इस नदी के तट पर रह रहे हैं यहां रहने वाले आरंबिक लोगों में से कुछ कुसल संग्रहक थी जो आसपास के जंगलों की विसाल समपता से परचित थे अपने भोजन के लिए वे जड़ों पलों जंगल के अन्य उत्पादों का यही से संग्रह किया करते थे वे जानवरों का सिकार भी करते थे तो इन लाइनों से जो है वो हमें क्या पता लगा कि लोग जो है सबसे पहले नर्मदान अदी के जो है थै उसके आसपास जो है वो रहा करते थे और यह कैसे थे कुसल संग्रहक थे ठीक है तो प्रारम लिग जो मानव था वो कुसल संग्रहक था यान्वी कि उसका काम क्या था जंगलों से जो है फल पूल जो भी उसके खाने लाइक जो चीजें हैं उनको इखटा करना और अपना जीवन यापन करना ठीक है जानवरों का जो है वो सिकार किया करते थे तो ये चीज जो है वो आपको याद रहेगी कि सबसे पहले जो आरंब के जो लोग थे वो पुसल संग्रहक थे ठीक है और नर्मदा नदी के आसपास वो रहे थे अब तुम उत्तर पक्षिम की सुलेमान और किर्थर पहाड़े और किर्धर पहारिया, तो लगवग 8000 वर्ष पूर्प इस स्थ्री पूर्षों ने सबसे पहले यहां गेहू और जोव जैसी फसलों को उपजाना प्रारम किया, तो आपको भी पता लग गया कि 8000 वर्ष पहले जो क्रशी की गई, वो किसकी की गई, यानि क्रशी के जाती थी तो गेहू और जो जो की खाद्यान फसले हैं इन फसलों को उपजाना अरंब किया गया था ठीक है उन्होंने भेड, बकरी, गाए, पैल जैसे पसलों को पालतू बनाना शुरू दिया यानि क्रशी के साथ जो है वो पसू पानन ये प्रारंब हो गया था 8000 वर्स पहले कहाँ पर उत्तर पक्षिम की जो सुलेमान और किर्थर पहारियां हैं ठीक है कहाँ पर है देखें ये रही सुलेमान पहारी और ये रही किर्थर पहारी ठीक है और ये क्या है उत्तर पूरव में अब उत्तर पूरव कहा है ये उत्तर बताया मैंने और ये पूरव बताया यानि कि ये जो area है ये क्या है उत्तर पूरब तो उत्तर पूरब में गारो और मद्दे भारत में विंद पहाडियां का पता लगाओ ये कुछ अन्य ऐसे शेत्र जहां करशी का विकास हुआ जहां सबसे पहले क्या उगाया गया चावल उगाया गया तो ये भारत का जो है मैप है और यहां पर देखिए गारो जो पहाडियां है उत्तर पूरम है यहां पर जो है सबसे पहले चावल उगाया गया और यहां पर देखिए विंद पहाडियां है विंद पहाडियां जो की भारत जो है उसके बिलकुल मदे में है यानि की उत्तर भा जो कि सबसे पहले जो 8000 वर्स पहले किर्थर और सुलेमान की पहारियों के आस्पास जो है उगाया गया उत्तर पक्षिम के यहां ठीक है तो यह जो है जो लोकेशन जो मैंने आपको बताई या आप याद रखें कोशन पूछा जा सकता है एक्जाम में कि उत्तर पक्षिम में जो है कौन सी पहारिया है तो जहां पर केहु और जो जाना प्रारम किया गया था तो याद रखें किर्थर सुलेमान ठीक है उत्तर पूरब में गारो पहारिया है और मद्दे में है विंद्ध पहारिया नेक्स द यह उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी में मिल जाती है ठीक है तो यहाँ पर जो है हम मैप में यदि देखें तो देखिए यहाँ पर देखिए यह जो है गंगा नदी है कौन सी नदी है यह गंगा नदी तो गंगा नदी अब यह देकि जो सोन नदी है यह गंगा नदी मे मिल जाती है तो यमना नदी भी गंगा की क्या हुई सहाइग नदी हुई चम्मल जो है वह भी देखिए यहां दक्षिन से आकर जो है राजिस्थान में बहती हुई जो है यहां उत्तर प्रदेश में आके और किसमें मिल जा रही है यह यमना में मिल जा रही है तो यमना की सहा इन ही नदियों के किनारे कुछ आरंबिक नगर फले फूले किन नदियों के किनारे गंगा और उसकी साहिग नदियों के किनारे तथा समुत्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास लगवग जो है पची सो वर्स पहले हुआ यानि सिंदु और उसकी साहिग नदियां जो रखे कि 4700 वर्स पहले सिंदू और उसकी साहगनतियों के आसपस और गंगा और उसकी साहगनतियों के किनारे 2500 वर्स पहले नगरों का विकास हुआ तो देखिए सबसे पहले जो है वो कुसल संगरहक के रूप में जो है वो बताया गया आरम दिक मानव ऐसा था उसके बाद उस इस्थाई जो है वो रहना प्रारंब उसने कर दिया ठीक है पहले जो है वो घुमंतु था यानि एक जगे से तूसरी जगे जो है वो अपना खाने पीने का सामान इफेक्टा करके जानवरों का शिकार करके जो है वो अपना जीवन यापन करता था अब वो जो है एक जगे रहना उसने प्रारंब कर दिया तो नगरों का विकास हुआ ठीक है गंगा तथा इसकी सहायक नदी जो है सोन का पता लगाओं तो गंगा के दक्षण में इन नदियों के आसपास का शेतर प्राचीन काल में मगद नाम से जाना जाता था तो मैंने आपको बताया कि जो सोन जो ह कि जो गंगा नदी है उसकी सहायक नदी है सोन तो इसके जो है आसपास का जो शेतर है वो मगद नाम से जाना जाता था और ये एक विसाल राज्य था क्योंकि बहुत सक्तिशाली था देश के अन्ने हिस्तों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई लोगों ने सदिव उप महादीर के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक यातरा की कभी कभी हिमाले जैसे उचे परवतों, पहाडियों, रेकिस्थान, नदियों तथा समुद्रों के कारण यातरा जोखिंबरी होती थी, फिर भी वे यातरा करण उनके लिए असंबव नहीं थी अधै कभी लोग का करने के लिए अब Вो क्या करने लगा एक जगे से दूसरी जगे जो है वह यात्रा करना तारंबो उसने कर दिया कभी-कभी सेनाए कर UKESS के दूसरे शेत्रों पर विजय हासल करने के लिए जाती थी इसे की अतरित्र व्यापारी कभी काफिले में तो कभी चहाजों में अपने साथ मुल्यवान वस्तु हैं लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते रहते थे धार में गुरू लोगों को सिक्षा सलहा देते हुए एक गाउं से दूसरे गाउं एक कस्वे से दूसरे कस्वे जाया करते थे कुछ लोग नई और रोचक स्थानों को खोजने की चाहा में उत्सुक्ता वस्थी यात्रा किया करते थे ठीक है तब मैंने बताया आपको कि इच्छाएं जो है वो अब बढ़ने लगी थी लोग पहले एक जगे इधर उदर जो है वो जंगलों में घूमा करते थे फिर वो ग्रशी करने लगे पसु पालन करने लगे फिर वो एक जगे रहने लगे नगरों का विकास होने लगा अब उनकी च्छाएं क्या हो गई कि वो जो है अब एक दूसरे से कमटीशन करने लगे कि हमारा जो शेतर है वो अतिक शक्ति साली हो ठीक है तो दूसरे शेत्र को विजित करने के बारे में सोचने लगे ठीक है एक जगे से दूसरी जगे वो वस्तुओं को ले जाने लगे और लाने लगे और इसके अलवा धार्मिक गुरु जो है वो लोगों को सिख्षा और सला वह भी दिया करते थे वह भी एक गाउं से दूसरी जगे जाने लगे यानि यात्रा जो है वो करना प्रारंब कर दिया उन्होंने आज लोग यात्रा हैं क्यों करते हैं तो एक बार फिर से मानचितर एक को देखो पहाडियां, परवत और समुद इस उफ माहदीप की प्राकर्तिक सीमा का निर्वान करते हैं हाला कि लोगों के लिए इन सीमाओं को पार करना आसान नहीं था जिन्होंने ऐसा चाहा, वे ऐसा कर सके वे परवतों की उचाई को छू सके और गहरे समुद्रों को पार कर सके उप महादीप के बाहर से भी कुछ लोग यहां आए और यहीं बस गए लोगों के इस आवा गमन ने हमारी सांस्कृतिक परंपराओं को समुद्र सॉरी सम्रद किया कई सो वर्सों से लोग पत्थर को तरासने, संगीत रचने और यहां तक की भूजन बनाने के लिए तरीकों के बारे में एक दूसरे के विचारों को अपनाते रहे अब लोग एक जगे से दूसरे जगे जब जाने लगे तो दूसरे जगे की जो चीज़ा थी उनसे परिचित होने लगे अपनी जगे पर आकर जो है उन चीजों को पताने लें तो इससे जो है जो ग्यान था वह भी एक जगे से दूसरी जगे फैला यहां बरमान के तर एक जो है दक्षण एसिया दक्षण एसिया जो है जिसमें कौन-कौन से देश आ जाएंगे तो आजनी भारत है, पाकिस्तान है, बांगला देश है, नेपाल है, फूटान है और स्री लंका है तो यह नाम जो है वो आप याद रखें और अफगानिस्तान, इरान, चीन तथा म्यनमार ही है ठीक है आदी पडोसी देशों को दरसाता है दक्षण एसिया एक महादीप से छोटा है, लेकिन विशालता तथा बाकी एसिया से समुद्रों, पहाड़ियों, परवतों से बटे होने के करण इसे प्राय उप महादीप कहा जाता है ठीक है, तो यहाँ पर जो मानचितर एक है, तो यहाँ पर यह देखिए, भारत क्या है, उप महादीप है, क्यों यहाँ पर हमें परवत, पठार, मेदान, यह सब कुछ जो है वो देखने को मिलता है देश के नाम यानि की भारत जो देश है उसका नाम कैसे पड़ा तो यहां हम इसकी बात करेंगे अपने देश के लिए हम प्राय इंडिया तता भारत जैसे नामों का प्रियोग करते हैं इंडिया शब्द इंडस से निकला है किस से निकला है इंडिया इंडस से निकला है जिसे संस्क्रिप में क्या कहा जाता है सिंदू कहा जाता है अपने एटलस में इरान और युनान का पता लगाओ लगबग 2500 वर्स पूर उत्तर पक्षिम की ओर से आने वाली जहां पर सुलेमान और किरतर पहाड़िया हमने देखी थी तो वहाँ से आने वाली इरानियों और युनानियों ने सिंदू को क्या कहा हिंदोस कहा ठीक है तथा इंदोस और इस अनदी के पूर में इस्तित भूमी प्रदिस को क्या कहा इंडिया कहा तो यह आपके लिए जो है बहुत ही important line हो गई exam की according कि इरानियों और युनानियों ने सिंदू को क्या कहा हिंदोस और इंदोस कहा ठीक है भरत नाम का प्रियोग जो है वो किसके लिए किया गया उत्तर पक्षिम में रहने वाले लोगों के एक समुह के लिए किया जाता था ठीक है इस समुह का उलेक संस्कृत की आरंबिक लगवक 35 वर्स पुरानी कृती जो है रिगवेद में भी मिलता है किस समु का उलेक भरत ठीक है भरत जो समुह है उसका उलेक हमे रिगवेद में भी मिलता है बाद में इसका प्रियोग जो है वो भारत दीश के लिए होने लगा अतीत के बारे में हम कैसे जाने तो अतीत के जो जानकारी है वो हम कई तरह कैसे प्राप्त कर सकते हैं इनमें से एक तरीका अतीत में लिखी गई पुस्तकों को ढूनना और पढ़ना है यानि कि पुस्तकें जो हैं जिन में पहले की बातें लिखी गई हैं तो वहां से हम अतीत के बारे में जान सकते हैं ये पुस्तकें हाथ से लिखी होने के कारण क्या कहलाती थी पांडू लिपी कहलाती थी तो ये आप सिर्पूछा जा सकता है ठीक है कि जो पुस्तकें हाथ से लिखी गई तो उनको क्या कहा गया पांडू लिपी कहा गया पांडू का अर्थ क्या है अंग्रेजी में पांडू लिपी के लिए प्रिफ्त होने वाला manuscript लेटिन सब्द मेनो जिसका अर्थ हात है इसे निगला है तो यह पूरी लाइन जो है आपके लिए जो है पहुत ही महत्पोन है पूछा जा सकता है कि manuscript सब्द जो है वह है कौन सी भासा से लिया गया है तो लेटिन भासा से लिया गया है ये पांडुलिपियां प्राय ताड पत्रों तथा हिमाले शेतर में उगने वाले बोर्ज नामक पेड की ज़ाल से विशे तरीके से तैयार भोज पत्र पर लिखी जाती थी तो देखे ताड पत्रों से बनी पांडुलिपी का एक प्रस्ट ये आपको दिखाई दे रहा है एक साथ बांध दिया जाता था भूर्ज पेड की छाल से बनी ऐसी ही एक पांडू लुपी के तुम यहां देख सकते हो ठीक है तो ये जो पांडू लुपी है ये क्या है हिमाले शेत्र में उगने वाला जो भूर्ज नामक पेड की छाल जो है तो हम देखने हैं कि जो पत्ते हैं उनको जो है उनमें कीड़े भी लग सकते हैं तो ये जो पांडू लुपी हैं उसी पत्ते से बनाई गई तो कुछ तो ऐसी थी जिनको कीड़ोंने खा लिया और कुछ जो हैं वो नस्ट करदी गई फिर भी ऐसी कई पांडुलुपियां आज भी उपलब्द हैं प्राई ये पांडुलुपियां मंदिरों विहारों में प्राप्त होती हैं इन पुस्तकों में धार्मिक माननेताओं, वेभारों, राजाओं के जीवन, ओशदियों तथा विज्ञान आदि सभी प्रकार के विश्यों की चर्चा मिलती है इसकी अतरिक्त हमारे यहां पर जो महाकाव्य हैं, कविताएं हैं, नाटक हैं, ये भी हैं तो देखिए महाकाव्य हैं, कविताएं, नाटक ये भी प्राचीन समय में जो है वो लिखे गए थे तो प्राचीन समय की जानकारी जो है वो हमें यहां से मिलती है और इन में से कई जो है संस्कृत में लिखी हुए मिलते हैं जबकि अन्य प्राकर्त और तमिल में मिलते हैं प्राकर्त भासा का प्रियोग जो है आम लोग करते थे हम अभी लेखों का भी अध्यन कर सकते हैं ऐसे लेख पत्थर अत्वा धातू जैसी अपेक्षा करतोर सतहों पर उत्कीन किये गए मिलते हैं तो पूछा जा सकता है कि अभी लेख जो है वो किस पर उत्कीन किये गए थे तो पत्थर या फिर धातू जैसी करतोर सतहों पर किये कभी कभी शाशक और अन्य लोग अपने आदेसों को इस तरह उत्कीन करवाते थे, अब जो शाशक होते थे, राजा जो होते थे, वो क्या करते थे, कि हमारी जो प्रसंसा है वह दूर दूर तक पहले, तो वो पत्थरों पर उत्कीन करवाया करते थे, या कोई आदेस हुआ कर तो अपने आदेशों को इस तरह उत्किन करवाते थे ताकि लोग उन्हें देख सके हर व्यक्ति उसको आते जाते उसको पढ़ सके ठीके और वो प्राकृत भासा में जो है लिखवाये जाते थे ताकि हर एक को समझ में आ सके और उनका पालन कर सके कुछ अन्य परकार के अवल लडाईयों में अर्जित विजियों का लेखा जोका रहा करते थे कि ये जो है हमने विजय प्राप्त की है उस समय में तो वो सन ठीके किस किस के बीच में जो है वो युद्ध हुआ था तो ये सब जीज जो है वो अब लेखों पर जो है वो उत्कीन करवाया करते थे शाशक तो देखे ये जो है आपको जो दिखाई दे रहा है ये कठोर सतहों पर जो हो उत्कीन किया गया है ठीक है तो ये एक क्या है अभिलेग है अभी हमने क्या देखा था वो हमने देखा था पांडूलिपी लगवग बाईस सो पचास वर्ष पुराना ये है अभिलेग बर्तमान अभिलेग जो है अभिलेग जो है एक जाना शोक NAMAKSAS察 के आदिस पर लखा गया है तो तो ये इससाशक के विसय में तुम अध्याय आफ में पढ़ोगे देटेल हमें हम पढ़ेंगे चप्टर एट में जब हम कुछ लिखते हैं तब हम किसी लिपी का प्रियोक करते हैं ठीक है जिस तरीके से आज हम जो लिख रहे हैं ये जो भासा लिखी गई है ये देवनागरी लिपी में लिखी गई है जो हमें अच्छे से हिंदी में समझ में आ रही है तो हम लिपी का प्रियोग करते हैं, तो लिपियां अक्षरों अत्वा संकेतों से बनी होती है, ठीक है, कुछ ना कुछ जो संकेत होते हैं, जब हम कुछ बोलते हैं, अत्वा पढ़ते हैं, तब हम एक भासा का प्रियोग करते हैं, तो पढ़ने के लिए, बोलने के लिए हमने किसका प्रयोग किया भासा का और लिखने के लिए हमने क्या किया लिपी का प्रयोग किया ठीक है जिससे की वो अक्षर और संकेत जो है वो उस समय समझ में आ सकें यह अब लिए कि इस शेत्र में प्रयोग तो होने वाली यूनानी तथा अरे माईक नामक दो भिन लिपियों त तत्व यानि की जिन वस्तुओं को उसने अध्यान किया विद यानि विद्वान तो उसे क्या कहेंगे पुरा तत्व विद जिसने की ऐसी वस्तुओं का अध्यान किया जो की बहुत पहले की है बहुत अतीत में जो वहाँ पर रखी गई थी या वस्तुओं जो थी जो पहले क कि कितने वर्स पहल पुरानी है, ये वस्तु जहें किस काम में आई है, ठीके जो खोज करते हैं, तो वो क्या है पुरा तत्विद कहलाते हैं, पुरा तत्विद पत्थर और इड़ से बनी इमारतों के अफशेशों, चित्रों तथा मूर्तियों का अध्यन करते हैं, वे ओजा कठोर तथा जल्दी नस्ट होने वाले होते हैं, तो देखिये, जब हमने पढ़ा है, पहले भी सिंदु घाटी सब्देता, हरपप सब्देता, मुहन जोदुर सब्देता, ठीके, कि वहां की खुदाई से जो है, वो हमें इतनी सारी वस्तुएं मिली हैं, ठीके, तो वही ब सब्देता, पराने तथा जानवर हैं, चिडियां हैं, मस्मियां हैं, उन्की हड्डीयों से भी पता लगाते हैं, कि ये जो है, वो कब की बात है, तो इससे उन्हें ये जानने मदद मिलती है, कि अतीत में लोग जो है, वो क्या खाते थे, वनस पतियों के अफ्सिज बहुत मुश्किल से बच पाते हैं यदि अन्य के दाने अथवा लकड़ी के टुकड़े जल जाते हैं तो वे जले हुए रूप में बचे रहते हैं क्या पुरा तत्व विदों को बहुदा कपड़ों के अपसेश भी मिलते होंगे पाण्डू लिपियां तो सबसे पहले हम यह देख लेते हैं देखिए यह देखिए यह क्या है यह जो पात्र मिले है पुरा तत्व विदों को तो एक प्राचीन नगर के यह पात्र है इस तरह के पात्रों का प्रियोग जो है वो कब हुआ था 4700 वर्स पहले हुआ था तो प्रियोग जो है वो 25 वर्स पूर्व होता था हमारे द्वारा आज प्रियोग में आने वाले सिक्कों से यह सिक्का कैसे बेल है तो आज का जो सिक्का आपने देखा और यह जो सिक्का लेका तो देखिए बहुत ही अंतर है इसमें पांडू लिपियों अभिलेकों तथा पुर तत्वों की, क्या की, प्राचीन तत्वों की, क्या की, खुदाई की, ठीके, और उसके बारे में, ज वो जानकारी हासल की, शुरौत के प्राप्त होते ही, अतीत के बारे में पड़ना बहुत रोचक हो जाता है, अब ये जो हम पढ़ रहे हैं, पुरानी चीजें लिखी हुई है ठीक है तो ये हम क्या कर रहे हैं अतीत का अध्यान कर रहे हैं और इन श्रोतों के साहता से हम धीरे धीरे अतीत का क्या कर रहे हैं फूर निर्मान करते जाते हैं अदे इतिहास कारत था पुरा ततो विद उन जासूसों की तरह होते हैं जो इन सभी श्रोतों का प्रियोग सुराक के रूप में कर अतीत को जानने का प्रियास करते हैं अब किसी की जो है रुची होती है इतिहास पढ़ने में तो वो व्यक्ति जो है वह भी क्या है एक जासू के रूप में किया गया है ऐसा इस तत्थ की और ध्यान दिलाने के लिए किया गया है कि अलग-अलग समू के लोगों के लिए इस अतीत के अलग-अलग माइने थे तो जो चैप्टर का नाम भी जो रखा गया है वह भी सो समझ कर रखा गया है ये भी आप ध्यान में रखें। उधारन के लिए पशुपालकों तता कृष्कों का जीवन राजाओं और रानियों के जीवन से तता व्यापारियों का जीवन शिल्पकारों के जीवन से बहुत भिन्न था। जैसा की हम आज भी देखते हैं। उस समय भी देश के अलग- की रिवाजों का पालन करते थे। उधारन के लिए आज अंडेमान द्रीप के अधिकांस लोग अपना भोजन मचलियां पकड़ कर शिकार करके फल फूल के संग्रहे द्वारा प्राप्त करते हैं। इसके विपरीत शहरों में रहने वाले लोग खाद्या पूर्ती के लिए अन्य विक्तियों पर निर्वर रिख करते हैं। इस तरह के भेद जो है वो अतीध में भी विद्वान थे। ठीक है। इसके अधरिकते एक अन्य तरह का भेद है। उससे में साशक अपनी विज्यों का लेखा जोगा रखते थे। यही कारण है कि हम उन शाशकों तता उनक में जीवन को जानने में मदद मिलती है हाना कि अभी भी इनके बारे में बहुत कुछ जानना सेस है। पिथियों का मतलब। अगर कोई तुम से तिखी के विशे में पूछे तो तुम सायद उस दिन की तारीख, मा, वर्स जैसे की 2000 या इसी तरह का कोई और वर्स बताओगे वर्स की यह गरना इसाई धर्म प्रवर्तक इसा मसी जो है इनके जनम की तिखी से की जाती है। अतहे 2000 वर्स कहने का तातपर है कि इसा मसी के जनम के 2000 वर्स के बाद। इसे इसा मसी के जनम के पूर्व की सभी तिखियां जो है वो इसा पूर्व यानि की इसा से पहले की का उलेक करेंगी ठीक है तो यहाँ पर हम कैसे गरना करेंगे तो यह जो आरमदिक विंदू माना गया है 2000 से माना गया है ठीक है जो कि इसा मसी के जन्म की बात बताता है ठीक है और इससे पहले का जो समय है और इसा मसी के जन्म के बाद का जो समय है उसे हम कहेंगे EASWE इंग्लिस में हम क्या कहेंगे इसे एनो डॉमनी कहेंगे AD या CE Common Era कहेंगे अब गढ़ना कैसे करेंगे 2000 वर्स को जो है माना गया है आधार आरंबिक बिंदू माना गया है तो सिंदुगाटी सब्वेता का जो विकास है वो हम देखते हैं रेडियो कारवन 35, 2350 से 1750 BC यही देखते हैं हम यानि लगवग जो है डाई हजार इसा पूर्व पहले ठीक है मान लीजिए ऐसे हमने लिखा डाई हजार इसा पूर्व यदि हम इसे जो है वो साल में कनवर्ट करें साल में कनवर्ट करें तो हम क्या करेंगे इसमें 2000 प्लस कर लेंगे तो हमें पता लगेगा कि 4000 साल पहले जो है वो सिंदुगाटी सब्वेता का विकास हुआ इसी तरीके से यदि हम वैदिक सब्वेता के बात करें तो हमें पता है कि 1500 इसा पूर्व से लेकर 600 इसा पू करना की जाती है चलिए नेक्स्ट चलते हैं यहां पर इतिहास और तिथियां तो अंग्रेजी में बीसी हिंदी में इसापूर्व कहते हैं इसका तातपर है इसा मसी के जन्म के वर्स से हैं ठीक है तो क्या था कि पहले जो है हमारे यहां पर क्या चलता था समय के लिए समबत चलता था जैसे कि विक्रम समबत हो गया हिजरी समबत हो गया सक समबत हो गया आप लोगों ने पढ़ा भी है ठीक है लेकिन जो अंग्रेज आए तो अंग्रेजों ने जो है वो जहां वहां पर जो चलता था वही यहां पर लागो कर दिया ठीक है यह AD है CE है या फिर BC जो है यह अंग्रीजों के द्वारा यहां पर इनको समय के निर्धारन के लिए प्रियोग किया जाने लगा कभी कभी AD की जगे CE तथा BC की जगे BC की जगे BC का भी प्रियोग होता है CE अक्षरों का प्रियोग जो है वो common error था BCE का before common error के लिए होता है हम इन शब्दों का प्रियोग इसलिए करते हैं क्योंकि विस्वक यदिकांस देसों में अब इस calendar का प्रियोग सामन हो गया है भारत में तिथियों के इस रूप का प्रियोग लगवग 200 वर्स पूर्व आरंब हुआ था तो कभी-कभी अंगरीजी के विपी अक्षरों का प्रियोग होता है जिसका तात्पार है before, present, वर्तमान से पहले ठीक है तो आपको यहाँ पर जो है वो क्या याद रखना है यहाँ पर आपसे जो है यह पूछा जा सकता है कि जो इसा पूर्व है उसे क्या कहेंगे इंगलिस में तो उसे जो है वो क्या कहेंगे उसे कहेंगे BC, before Christ, full form पूछी जा सकती है ठीक है या BC को जो अन्य नाम क्या है उसका अन्य नाम जो है वो BC, BCE भी कहते हैं इसको ठीक है या फिर पूछा जा सकता है कि CE जो है इसके full form क्या है common era है ठीक है इसकी जगे जो AD लिखा भी मिलेगा अनो डॉमिनी तो यह चीज़ आपको ध्यान बे रखनी है चलिए अन्यत्र में देखिए जैसा कि हमने पहले पड़ा अभी लेक कठोर सतहों पर उत्कीन करवाए जाते हैं इनमें से कई अभी लेक कई सो वर्स फूर लिखे गए सबी अभी लेकों में लिपियों भासाओं का प्रियोग हुआ इस प्रकार से अग्यात लिपी को जानने की एक प्रसिद कहानी उत्री अफ्रीका देश मिस्तर से मिलती है लग भग पाँच हजार वर्स पूर विया राजा रानी रहते थे नेक्स्ट देखिए मिस्तर के उत्री तट पर रोसेटा नाम का एक कस्वा है यहां से एक ऐसा उत्कीन पत्थर मिला है जिस पर एक लेक तीन भीन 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 भासाओं तथा लिपीयों यूनानी और मिस्तरी लिपी के दो परकारों में है कुछ विद्वान यूनानी भासा पढ़ सकते थे उन्होंने बताया कि यहां राजाओं तथा राणियों के नाम एक छोटे से फ्रेम में दिखाए गई इसे कार्तूस कहा जाता है इसके बाद विद्वानों ने यूनानी और मिस्त्री संकेतों को अगल बगल रखते हुए मिस्त्री अक्षरों की समानार तक ध्वन्यों के पहचान की जैसा कि तुम देख सकते हो यहां L अक्षर के लिए शेर और A अक्षर के लिए चिडिया के चि बार जब उन्होंने यह जान लिया कि विवे नक्षर किन के लिए प्रियुक्त हुए हैं तो वे आसानी से अन्य अभिलेकों को भी पढ़ सके तो यहां पर आपका यह चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है तो यहां पर जो इंपोर्टेंट लाइन थी वो मैंने आपको ब बार जो है वो मैंने आपको चैप्टर पढ़ाते हुए बता दी कि करशी का आरम जो है वो 8000 वर्स पहले हो गया था सिंदु सब्वेता के प्रथम नगर जो है वो 4700 वर्स पूर्व जो है यहां पर नगरों की स्थापना हुई गंगा घाती के नगर मगद का बड़ा राज जो है यह 2500 वर्स पहले और वर्तमान जो है इसका तिथी का निर्धारन जो है वो हम आरमदिक बिंदु मानते हैं 2000 वर्स को ठीक है तो चलिए अब ही हम जो है क्या करने वाले हैं चैप्टर हमने पढ़ लिया है अब हम इसकी question answer जो है वो solve करके देखेंगे और यह अखेट टथा संग्रहन यहाँ पर मानव जो थे वो कैसे थे यहाँ पर कुसल संग्राहक के रूप में यहाँ पर हमने पता चलते हैं मगद मगद के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि मगद यह सबसे पहला जो है वो बड़ा और सक्ति साली राच्य बना था ठीक है और उसक यहां पर प्रथम नगर की स्थापना होती है 4700 वर्स पूर्व गारो पहारियां यहां पर आरवदी क्रशी की गई थी चावल के बारे में हमने पढ़ा था गारो पहारियां विंद पहारियां नेक्ट देखिए पांडू लुपियां तथा अभिलेकों में एक प्रमुक अंतर बताईए तो हमने बताया बहुत अच्छे से आपको कि पांडू कार्थ होता है हस्त ठीक है तो जो हस्त लिखित जो थी वो पांडू लिपिया कहलाई अभिलेक जो की पत्थरों पर कठोर सतहों पर उत्कीर किये गए ये इसका जो है वो प्रमुक अंतर हो गया ठीक है तो इस की तरीके से हम नेक्स चेप्टर जो है वो करेंगे मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू